जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, इस श्रृंखला के भाग तीन में आपने देखा किस तरह जलियांवाला बाग जनसंहार के बाद Marshal Law लगाकर अंग्रेजों ने Amritsar की जनता पर अत्याचार किए थे। आज बात करेंगे उन दिनों में लाहौर और उसके आसपास के लोगों पर हुए जुल्मों की, जिन पर विश्वास करना भी मुश्किल है। 6 अप्रैल 1919 को लाहौर में बड़ी हड़ताल हुई थी। 10 अप्रैल को जुलूस पर पुलिस की गोलीबारी में चार पाँच लोग मारे गए थे। 16 अप्रैल को लाहौर के प्रमुख नेता राम भजदत्त चौधरी, लाला दुनीचंद और लाला हरकिशन को गिरफ्तार करके किसी अज्ञात स्थान पर भेज दिया गया। उसी दिन लाहौर में भी Marshal Law लगा दिया गया। क्रांतिकारी घटनाओं को रोकने के लिए कर्नल जॉनसन, जो लाहौर में Marshal Law का इंचार्ज था, उसने आदेश दिया कि जिस गली या जिस जगह पर कोई बम फटेगा, उसके सौ गज के दायरे में जिन लोगों के घर होंगे वे सब उसके जिम्मेदार ठहराए जाएँगे। उन लोगों को घर छोड़ देने के लिए केवल एक घंटे का समय मिलेगा, उसके बाद वे सभी घर गिरा दिए जाएँगे। लाहौर शहर के सभी वकीलों के मुंशी, क्लर्क और चपरासियों को बिना परमिट शहर से बाहर जाने पर रोक लगा दी गई। बिना कोई कारण बताए वकीलों और अन्य प्रमुख लोगों की अंधाधुंध गिरफ्तारियाँ की गई। जेलों में असहनीय कष्ट दिए गए। कोई एफआईआर नहीं, कोई चार्जशीट नहीं, महीनों जेलों में सड़ते रहे। एक और आदेश देखिए, जो लोग अंग्रेज सरकार के प्रति वफादार नहीं थे, उनके घरों के बाहर की दीवारों पर Marshal Law के नोटिस चिपका दिए गए। उन पर्चों की 24 घंटे रखवाली की जिम्मेदारी घरों के मालिकों को दी गई। अगर किसी घर के बाहर चिपकाया नोटिस गंदा हुआ या फटा मिला तो उस घर के मालिक को उठाकर जेल में ठूंस दिया गया। लोगों को अपने सब काम छोड़कर दिन रात अपने घर के बाहर बैठना पड़ता था, लेकिन इसमें भी मुसीबत थी। शहर में कर्फ्यू लगा था और रात के आठ बजे के बाद घर से बाहर निकलना मना था। बाहर दिखने पर गोली मार देने के आदेश थे और यदि आप घर में बैठे रहे और कोई शरारती आकर आपको फंसाने के लिए चुपचाप पोस्टर फाड़ जाए तो आप तो गए काम से।
और बाहर बैठकर पहरा दें तो कर्फ्यू का उल्लंघन। लोगों ने अपनी नींद खराब करके रात को सरकारी पर्चों की चौकीदारी करने के लिए, घर के बाहर बैठने के लिए कर्नल जॉनसन से पास बनवाए। लेकिन उसमें भी शर्त थी कि पास घर के मालिक के ही नाम बन सकता था। अगर किसी ने अपने नौकर के नाम पर पास मांगा तो मना कर दिया गया। क्या यह बात विश्वसनीय लगती है? पहली बार जब मैंने इसे पढ़ा, मैं विश्वास नहीं कर पाया। लेकिन इसके बारे में अंग्रेज़ सरकार द्वारा गठित हंटर कमेटी की रिपोर्ट और कांग्रेस द्वारा गठित जाँच कमीशन की रिपोर्ट में बड़े विस्तार से लिखा गया है। आप स्वयं पढ़ सकते हैं। कुछ और उदाहरण देखिए। लाहौर में एक कॉलेज था, सनातन धर्म कॉलेज। इस कॉलेज की बाहरी दीवार पर भी एक पोस्टर चिपका हुआ था। किसी बदमाश ने उसे फाड़ दिया। फिर क्या था? हॉस्टल के सभी 500 छात्र और सभी प्रोफेसर्स को गिरफ़्तार कर लिया गया। मई का महीना था, लू चल रही थी। हॉस्टल में रहने वाले सभी छात्रों के सिर पर उनके बिस्तर रखवा दिए गए और सभी छात्रों और उनके अध्यापकों को कॉलेज से तीन मील दूर लाहौर के किले तक पैदल ले जाया गया। सभी को दो दिन तक किले में कैद करके रखा गया। बाद में कॉलेज के प्रिंसिपल द्वारा फिर ऐसा नहीं होने की लिखित गारंटी देने पर इन्हें छोड़ा गया। हंटर कमेटी ने कर्नल जॉनसन से पूछा, क्या आपको लगता है आपका वो आदेश उचित था? जॉनसन ने उत्तर दिया, निस्संदेह। जब उससे पूछा कि आपने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि आप लोगों को Marshal Law की ताकत का एहसास कराना चाहते थे, उसने कहा, बिल्कुल सही। जब पूछा गया, आपने 500 छात्रों को तपती धूप में किले तक पैदल मार्च करवाया? उसका उत्तर था, हां। जब पूछा गया, अब भी आपको लगता है कि आपने अपनी शक्ति का सही इस्तेमाल किया था? जॉनसन ने कहा, अवश्य, यदि आवश्यकता हुई तो कल फिर ऐसा करूँगा। कितनी दृष्टता से वह उत्तर दे रहा था। कोई भय या प्रायश्चित नहीं था। आज के परिदृश्य में इसे यूँ समझ सकते हैं कि कोविड से बचाव के लिए सरकार जगह-जगह पर नोटिस लगाती है कि मास्क पहने, दो गज की दूरी बनाए रखें आदि। हालाँकि अभी तो ये सब रिलैक्स कर दिए गए हैं। फर्ज कीजिए आज भी ऐसी गाइडलाइंस हों और ये नोटिस, ये पोस्टर आपके घर की बाहर की दीवार पर चिपका दिए जाएँ और आपसे कहें कि अगर किसी ने ये पोस्टर फाड़े या गंदे किए तो आपको जेल में डाल देंगे। आज तो बात बात पर सरकार को गाली देने का रिवाज है, सबको आजादी है। आज तो तथाकथित बुद्धिजीवी गुंडों, बदमाशों और आतंकवादियों के भी मानवाधिकारों की बात करते हैं।
क्या क्या सहा है हमारे पूर्वजों ने इस आज़ादी के लिए, कल्पना करके देखिए। एक और आदेश जारी हुआ जिसके बाद डीएवी कॉलेज, दयाल सिंह कॉलेज और मेडिकल कॉलेज के छात्रों को दिन में चार बार सरकार द्वारा बताए गए स्थान पर पहुंचकर हाजिरी लगानी पड़ती थी। सुबह सात बजे, ग्यारह बजे, दोपहर तीन बजे और शाम को साढ़े सात बजे। मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स को पटियाला हाउस जाकर चार बार हाजिरी लगानी पड़ती थी, जो इतनी दूर था कि एक दिन में सत्रह मील चलना पड़ता था। सत्रह मील का अर्थ है 26 किलोमीटर, और हर रोज यह दूरी पैदल चलकर तय करनी पड़ती थी गर्मी के उस मौसम में। अंग्रेज सरकार ने एक अलग आदेश जारी करके भारतीयों के सभी साइकिल, मोटरसाइकिल, मोटर कार भी अपने कब्जे में ले लिए थे। यहाँ तक कि तांगे भी रिक्विजिशन कर लिए थे। अब छात्रों के पास पैदल जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। जब हंटर कमेटी के सदस्य चमनलाल सीतलवाड़ ने कर्नल जॉनसन से पूछा, गर्मियों के मौसम में तेज धूप में तीन सप्ताह तक कॉलेज के छात्रों को दिन में अटेंडेंस लगाने के लिए रोज सत्रह मील चलना पड़ता था। इस पर जॉनसन का उत्तर था, यह सोलह मील था, मैंने इसे नापा है। सर सीतलवाड़ ने पूछा, क्या ऐसा आदेश सही था? उसका उत्तर था, बिल्कुल सही। एक सीआईडी वाले ने शिकायत कर दी कि उसे दयाल सिंह कॉलेज की दीवार पर जहाँ Marshal Law का नोटिस लगा था उसके पास ही सरकार विरोधी पोस्टर चिपका हुआ मिला। इस शिकायत पर कर्नल जॉनसन ने शाम के सात बजे कॉलेज प्रशासन को आदेश दिया कि अगले दिन दोपहर 12 बजे तक उस पोस्टर चिपकाने वाले का नाम बताएँ। कॉलेज ने पूरी कोशिश की पर इसका कोई सुराग नहीं मिला। अंजाम यह हुआ कि कॉलेज पर ढाई सौ रुपए जुर्माना या प्रिंसिपल की जेल का फरमान जारी कर दिया गया। कॉलेज ने ढाई सौ रुपए जुर्माना देकर अपने प्रिंसिपल को बचाया। हंटर कमेटी की रिपोर्ट के पृष्ठ 200 पर लिखा है, वो व्यक्ति जिसने वो आपत्तिजनक पोस्टर लगा होने की शिकायत की थी, कुछ दिन बाद कसूर में झूठी गवाही देने का दोषी साबित हुआ था। यानी कोई पोस्टर नहीं चिपकाया गया, सीआईडी के एक व्यक्ति ने झूठी शिकायत की और उस झूठी शिकायत पर कॉलेज के प्रिंसिपल को जेल में डालने की धमकी दी गई, जिसके बाद ढाई सौ रुपये देकर जान छुड़ाई।
छात्रों पर विशेष रूप से अत्याचार किए गए। इन सभी कॉलेज के प्रिंसिपल्स को आदेश दिए गए कि वे शरारती छात्रों की लिस्ट और उनको दी जाने वाली सजा की जानकारी कर्नल जॉनसन को दें। जो लिस्ट और जो सजा कॉलेज प्रपोज कर रहे थे, उससे जॉनसन संतुष्ट नहीं हुआ। उसने सबको आदेश दिया कि सजा पाने वाले छात्रों की संख्या बढ़ाएँ और सजा कड़ी भी करें। डीएवी कॉलेज को कर्नल जॉनसन की ओर से मेजर डब्ल्यू बंस द्वारा 10 मई 1919 को लिखा गया पत्र इसकी पुष्टि करता है। इस पत्र में कहा गया था कि डीएवी कॉलेज में सबसे ज़्यादा सरकार विरोधी तत्व हैं। पत्र में धमकी दी गई थी कि यदि लाहौर सिविल एरिया के अफसर कमांडिंग कर्नल जॉनसन की बात नहीं मानी गई तो कॉलेज को बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों, डीएवी कॉलेज आर्य समाज की संस्थाओं द्वारा संचालित होते हैं और आज़ादी के आंदोलन में आर्य समाज की भूमिका बहुत बड़ी थी, इस पर अलग से कभी वीडियो करेंगे। एक और घटना देखिए। लाहौर में एक बारात निकल रही थी जिसमें 10 से अधिक लोग शामिल थे। वे सभी गिरफ़्तार कर लिए गए और दुल्हे और पंडित जी सहित सबकी बैंतों से पिटाई की गई। ट्रिब्यून अखबार के ट्रस्टी मिस्टर मनोहर लाल और संपादक कालीनाथ राय को पंजाब के उस समय के लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ऑडायर के 7 अप्रैल 1919 को दिए गए निंदनीय भाषण की आलोचना करने के कारण जेल की यातनाएँ झेलनी पड़ी और अखबार बंद हो गया। ऐसा ही हुआ था अखबार प्रताप के साथ भी। लाहौर ज़िले का एक कस्बा था जिसका नाम था कसूर। यह लाहौर से कोई 50-55 किलोमीटर दूर है। 11 अप्रैल तक कसूर पूरी तरह शांत था, कोई हड़ताल भी नहीं हुई थी। जब पलवल में MAHATMA GANDHI की गिरफ्तारी, Amritsar में डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी की खबर आई तो कसूर का माहौल भी गर्म हो गया। 12 अप्रैल को वहाँ भीड़ इकट्ठी हुई। भीड़ ने रेलवे स्टेशन पर तोड़फोड़ की, टेलीग्राफ के तार काट दिए गए। फिरोजपुर से आ रही रेलगाड़ी को रेलवे स्टेशन से पहले ही रोक लिया। इसमें कई अंग्रेज़ यात्रा कर रहे थे। अंग्रेज़ों पर हमला हुआ, पर उनमें से दो अभागों को छोड़ दें तो बाकी को आक्रामक भीड़ से कुछ भारतीयों ने ही बचा लिया। वे अंग्रेज़ फौजी जिनके पास हथियार नहीं थे वे बच गए, पर दो वारंट ऑफिसर जिनके पास पिस्तौल थे उन्होंने भीड़ से बचने के लिए गोलियाँ चला दी और शायद यही घातक साबित हुई। जैसे ही उनकी गोलियाँ समाप्त हुई, भीड़ ने उन्हें पीट पीट कर मार दिया। तहसील पर आक्रमण हुआ, जहाँ पुलिस की फायरिंग में चार लोग मारे गए और कई घायल हुए।
16 अप्रैल को वहाँ भी Marshal Law लगा दिया गया। खूब गिरफ्तारियाँ हुई। जिन्होंने अंग्रेज़ों की जान बचाई थी, वे भी नहीं छोड़े। एक मई को महिलाओं और छोटे बच्चों को छोड़कर बाकी सारे शहर को स्टेशन पर इकट्ठा कर लिया गया और पीछे से यह देखने के लिए कि कहीं कोई पुरुष घर में छिपा तो नहीं रह गया, पुलिस घरों में घुस गई। घरों में सिर्फ़ महिलाएँ थीं। क्या वहाँ सब ठीक रहा होगा? एक स्कूल के हेडमास्टर ने कर्नल मैकरे से शिकायत की कि उसके स्कूल के छात्र अनुशासन तोड़ रहे हैं। मैकरे ने हेडमास्टर से कहा कि उनमें से छह छात्र मेरे सामने पेश करो। हेडमास्टर ने छह छात्र मैकरे के सामने पेश कर दिए जो शरारत कर रहे थे। छात्र देखने में दुबले पतले थे। मैकरे ने नाराज़ होकर कहा कि इन्हें क्या सजा दूँगा, स्कूल के सबसे तगड़े छह छात्र पेश करो। हेडमास्टर ने ऐसा ही किया। कैसी अंधेर नगरी चौपट राजा वाली कहानी दोहराई जा रही थी। वे छह छात्र जिनका कोई कसूर नहीं था, उन्हें सिर्फ़ इसलिए नंगे शरीर बैंतों की सजा मिली क्योंकि वे शरीर से तगड़े थे, स्वस्थ थे। हंटर कमेटी ने मैकरे से पूछा, क्या आपने यह आदेश दिया था कि जो छह लड़के सबसे बड़े हों, तगड़े हों, उन्हें बैंत की सजा दी जाए? मैकरे ने उत्तर दिया, हां। जब उससे पूछा गया क्या यह उनका दुर्भाग्य था कि वे औरों से बड़े थे, उत्तर मिला, यकीनन। कमेटी ने पूछा, क्या यह सही तरीका था? मैकरे ने कहा, मैं अब भी यही सोचता हूँ कि यह सही था। लाहौर, लायलपुर और गुजरात ज़िले में भी भारतीयों को आदेश दिया गया कि अंग्रेज़ अफसरों को देखते ही सलाम करना होगा। लाहौर में कर्नल जॉनसन के आदेश पर सभी भारतीयों की गाड़ियाँ और तांगे ले लिए गए। घरों में लगी बिजली की लाइटें और पंखे उतार लिए गए। हंटर कमेटी ने जॉनसन से पूछा, क्या भारतीयों से उनकी कारें छीन लेना सही था? जॉनसन का उत्तर था, हां, मैं उनको सबक सिखाना चाहता था। लायलपुर में दो स्कूली छात्र एक अंग्रेज़ अफसर को सलाम किए बिना भाग गए। आदेश दे दिया गया कि लायलपुर के सभी स्कूलों के सभी छात्र अगले दिन से उस अंग्रेज़ अफसर के कार्यालय के बाहर लगे अंग्रेज़ों के झंडे को आकर सलाम करेंगे। इस तरह छात्र अपने अध्यापकों के साथ वहाँ आते और यूनियन जैक को सलाम करते। अध्यापकों को अपने साथ हेडमास्टर द्वारा सर्टिफाइड लिस्ट भी लानी पड़ती थी ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि कोई छात्र एब्सेंट तो नहीं है। इस तरह Marshal Law लगाकर अंग्रेज़ों ने पंजाब के लोगों को अपमानित और प्रताड़ित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और शायद इसीलिए उस मिट्टी में वीर BHAGAT SINGH पैदा हुए।
आज इस बात को यहीं विराम देते हैं। इस श्रृंखला के अंतिम भाग में बात करेंगे उस घटना की जब अंग्रेजों ने निर्दोष नागरिकों पर हवाई जहाज से बम गिराए थे। इस वीडियो में दी जानकारी आपको कैसी लगी, अपने विचार, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय Bharat.